नमस्कार दोस्तों, सभी लोगों का स्वागत है अनअकैडमी के ऊपर। <clears throat> बस चार पाँच मिनट थोड़ा सा हम लेट हो गए, कुछ टेक्निकल इश्यूज आ गए थे दोस्तों। ओवीएस जो हमारा ये होता है इसके अंदर कुछ टेक्निकल इश्यूज के कारण दो तीन मिनट का हमारा क्लास लेट हो गया। कोई बात नहीं, बाकी सब लोग भी आ गए हैं दोस्तों। सभी लोगों का स्वागत है अनअकैडमी के ऊपर। हम लोग बात करते हैं आज के नए Current Affairs की, ठीक है। मैं पेन और ले लेता हूँ। सभी लोगों का स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है मेरी इस क्लास के अंदर। मित्रों, जैसा कि कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं हमेशा आप लोगों के लिए रहती है, जैसे एक 28 अगस्त का ये जो बैच स्टार्ट हो रहा है, ये प्री प्लस मेंस का बैच है। ओके, प्री प्लस मेंस का बैच है, काफ़ी विस्तृत बैच है। 23 अप्रैल तक आप लोगों को पूरा सिलेबस इसके अंदर कवर करवा दिया जाएगा। इसके अंदर मैं फिजिकल एंड World Geography पढ़ाने वाला हूँ। एक बैच 2 सितंबर को आ रहा है जो प्रीलिम्स का बैच है, MPPSC प्रीलिम्स के लिए, उसके अंदर मैं Indian Polity पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। फिर इसके बाद अभी जो मेरे कोर्सेज चल रहे हैं, एक ये मध्य प्रदेश वाला चल रहा है जो सुबह साढ़े आठ बजे है, और एक शाम को 5 सितंबर से स्टार्ट हो रहा है Indian Geography pre plus mains के लिए। आगे की बात करें दोस्तों तो आज आप लोगों का 1 सितंबर है और 1 सितंबर को आज का जो टेस्ट का टॉपिक है आप लोगों का, आज का जो टेस्ट का टॉपिक है वो क्या है, मध्य प्रदेश में प्रशासन, है ना। शाम को साढ़े नौ बजे रात को मैं अनअकैडमी ऐप के ऊपर फ्री स्पेशल क्लास में ये करवाता हूँ। आप सभी लोग आमंत्रित हैं, जिन्होंने सब्सक्रिप्शन लिया है वो भी और जिन्होंने नहीं लिया है वो भी। वहाँ पर कंपटीशन बहुत ही तगड़ा होता जा रहा है दिन पे दिन, और धीरे धीरे वहाँ पर जो है आपको वास्तविकताओं का ज्ञान होने लगा है सभी लोगों को कि हाँ भैया तैयारी किस स्थिति में है। अनअकैडमी के कई सारे फीचर्स हैं जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं दोस्तों। ओके, नेक्स्ट आप लोगों के लिए एक टी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज भी चल रहा है अनअकैडमी के द्वारा, जो कि आठ बीस से चालू हो जाता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। मतलब आठ बजे से चालू हो जाता है, आठ बीस तक होता है, और साढ़े आठ से नौ के बीच में टॉप एजुकेटर्स जो हैं उसका एक्सप्लेनेशन आप लोगों के लिए करते हैं। जितने भी लोगों ने अभी तक सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है वो मेरा कोड ज़रूर यूज़ करें जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है लोक लाइव, ताकि आप लोगों को टेन परसेंट का डिस्काउंट प्राप्त हो जाए। आज का पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आ गया है। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है। सभी लोगों का स्वागत है, नमस्कार, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग दोस्तों, सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरी क्लास में। जल्दी जल्दी फटाफट अपने मित्रों के साथ में इस क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी आ जाएं, और फिर आप हमारा बेहतरीन तरीके से ये वाला जो कंपटीशन है उसको आगे बढ़ाते हैं। किस राज्य में नई मलखम्ब एकेडमी का निर्माण होगा? किस राज्य में नई मलखम्ब एकेडमी का निर्माण होने वाला है? नमस्कार दोस्तों, सभी लोगों का स्वागत है। पहला जो आंसर मेरे पास में सबसे पहले आया वो राहुल राठौर का आंसर आया हुआ है मध्य प्रदेश में। दोस्तों मध्य प्रदेश में बनने वाली है एक नई मलखम्ब एकेडमी, हालांकि ऑलरेडी वाला है।
मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि मलखम्ब मध्य प्रदेश का राज्य खेल है तथा इसे बढ़ाने के लिए सरकार ने खेल अकादमी खोलने का निर्णय लिया है। इस खेल अकादमी में द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्त मलखम्ब के प्रशिक्षक श्री योगेश मालवीय की सेवाएं ली जाएंगी और श्री योगेश मालवीय के सिखाए गए मलखम्ब खिलाड़ी आज देश और दुनिया में मलखम्ब का श्रेष्ठ प्रदर्शन कर रहे हैं। उन्हें उन्हें वर्ष 2012 में मध्य प्रदेश शासन के द्वारा विश्वामित्र अवार्ड भी दिया जा चुका है और 2018 में भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा मलखम्ब में शानदार प्रदर्शन के लिए भी उनको पुरस्कृत किया जा चुका है। और हाल ही में अब 2020 के जो राष्ट्रीय खेल अवार्ड आए हैं, उन राष्ट्रीय खेल अवार्ड के अंदर योगेश मालविया जी को मलखम्ब के लिए दिया गया है द्रोणाचार्य अवार्ड। तो बहुत बढ़िया, बहुत ही गौरव की बात है हमारे लिए, मध्य प्रदेश के लिए। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग की स्क्रीन के ऊपर, जो कि आज का दूसरा प्रश्न है दोस्तों। ओके, मध्य प्रदेश के स्कूल पाठ्यक्रम में किस खेल को अनिवार्य रूप से जोड़े जाने की घोषणा खेल एवं युवा कल्याण मंत्री श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया ने 21 अगस्त को की है? मतलब इनमें से कौन सा खेल है जिसे मध्य प्रदेश के स्कूल पाठ्यक्रम में अनिवार्य रूप से जोड़ा जाएगा? दोस्तों आंसर दीजिएगा सभी लोगों को, क्लास में जितने भी लोग हैं दोस्तों फटाफट आंसर दे दीजिए। सेकंड का क्या आंसर है? सेकंड का आंसर जो है वो सबसे पहले मेरे पास में जो सही आया है वो आया है पूर्णिमा का हॉकी। पूर्णिमा का सबसे पहले आंसर आया है हॉकी दोस्तों, उसके बाद में राहुल राठौर का आंसर आया हुआ है। ठीक है, हॉकी की बात हुई है, श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया ने बोला है कि भाई हॉकी को मध्य प्रदेश के स्कूल पाठ्यक्रम में अनिवार्य रूप से जोड़ा जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ स्कूल पाठ्यक्रम के एक भाग में हॉकी खेल को अनिवार्य रूप से जोड़ा जाएगा। इससे हमें ना सिर्फ हॉकी को बढ़ावा देंगे बल्कि प्रदेश के कई स्कूल कॉलेजों के बेकार पड़े परिसरों का अधोसंरचना अधोसंरचनात्मक विकास भी किया जा सकेगा। टीटी नगर में एक बैठक हुई थी दोस्तों, टीटी नगर स्टेडियम भोपाल के अंदर, वहां पर श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया के द्वारा ये कहा गया है कि हाँ भाई हॉकी को स्कूल के पाठ्यक्रम में जोड़ा जाएगा। अगला प्रश्न है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, जो कि आज के Current Affairs का तीसरा प्रश्न है। मध्य प्रदेश से ही संबंधित Current Affairs का तीसरा प्रश्न हो गया आज। मध्य प्रदेश में खेलो इंडिया योजना के तहत फुटबॉल सेंटर किस जिले में बनाया जाएगा? मध्य प्रदेश में खेलो इंडिया योजना के तहत फुटबॉल का सेंटर किस जिले में बनाया जाएगा? भोपाल, इंदौर, सीहोर, जबलपुर, है ना? आंसर दीजिएगा दोस्तों।
कहां पर बनाया जाएगा? पूर्णिमा मालविया जी का आंसर इसमें भी सही आया है मेरे पास में। सबसे पहले सीहोर डिस्ट्रिक्ट के अंदर बनाया जाना है दोस्तों फुटबॉल का सेंटर। देख लेते हैं क्या एक्सप्लेनेशन है पूरा इसका। मध्य प्रदेश में राज्य स्तरीय Khelo India centre for shooting स्थापित किया जाएगा। एक तो ये प्रश्न भी बन रहा है दोस्तों, ठीक है। मध्य प्रदेश के अंदर Khelo India centre for shooting राज्य स्तर का बनने वाला है। राज्य स्तरीय Khelo India centre for shooting स्थापित किया जाएगा। मध्यम मीडियम सेंटर के लिए भारत सरकार को प्रस्ताव भेजा गया है और जिसमें उपलब्ध खेल अधोसंरचना को बेहतर उपयोग की बात कही गई है। खेलो इंडिया स्मॉल छोटे सेंटर के लिए 25 जिलों के 14 खेलों के लिए प्रस्ताव केंद्र सरकार को भी भेज दिया गया। मतलब कुछ सेंटर्स और बनने जहां पर कि विशेष प्रकार के खेलों का प्रशिक्षण दिया जाएगा। पहले चरण में 5 जिले मुरैना, जिसमें कि बैडमिंटन के लिए दोस्तों सेंटर बनाया जाएगा, ठीक है। मुरैना जिले के अंदर आपको बैडमिंटन और एथलेटिक्स का सेंटर बनाया जाएगा। सतना में बैडमिंटन और वेटलिफ्टिंग का सेंटर बनाया जाएगा। सीहोर में फुटबॉल और वेटलिफ्टिंग का सेंटर बनाया जाएगा। इंदौर में वेटलिफ्टिंग और कुश्ती के लिए सेंटर बनाया जाएगा। उज्जैन में शूटिंग और कुश्ती के लिए छोटे सेंटर बनाने की बात खेलो इंडिया योजना के तहत हुई है। तो मुरैना, सीहोर, उसके बाद में इंदौर, फिर उसके बाद में उज्जैन, इन सब का याद रखिएगा दोस्तों कि कहाँ कहाँ पर कौन कौन से सेंटर्स आप लोगों के लिए बनने वाले हैं, है ना। क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि स्पोर्ट्स से आप लोगों के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और स्पोर्ट्स के करंट में, मध्य प्रदेश के करंट के अंदर ये बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना आप लोगों को मैंने दी है अभी। अब आते हैं हम प्रणब मुखर्जी के ऊपर। पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति थे? हाल ही में उनका देहांत हुआ है दोस्तों, बहुत ही दुखद घटना भारत के लिए। पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति थे? ग्यारहवें थे, बारहवें थे, तेरहवें थे, चौदहवें थे, है ना। ये बताना है आप लोगों को। इसमें गुड इवनिंग दुर्गा जी, आपका स्वागत है। गुड इवनिंग निधि नित्या जी। फोर्थ का जो मेरे पास में आंसर आया है, साधु जी का सबसे पहले, फिर उसके बाद देवेश जी का आंसर आया हुआ है, फिर उसके बाद सत्यानंद शाह के जी का आंसर आया हुआ है। सी आंसर है दोस्तों इसका। ओके, तेरहवें नंबर के राष्ट्रपति थे श्री प्रणब मुखर्जी। देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन का और पूरा कुछ और भी जानकारी है प्रणब मुखर्जी के, के संदर्भ में, उसके विषय में बात कर लेते हैं। पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी का निधन हो गया है ना, मतलब निधन पर, मतलब पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी के निधन पर उनके सम्मान में मध्य प्रदेश में सात दिन का क्या रखा गया है दोस्तों, राजकीय शोक घोषित किया गया है। राज्य शासन के द्वारा जारी आदेश में 31 अगस्त से 6 सितंबर तक राजकीय शोक के दौरान प्रदेश भर में राष्ट्रीय ध्वज आधा क्या रहेगा, झुका हुआ रहेगा ना। मतलब 31 अगस्त से 6 दिसंबर तक रा, आ, मतलब राज हमारे यहाँ पर राजकीय शोक मनाया जा रहा है सात दिन का, और झंडा जो है वो आधा हमारा झुका रहेगा मध्य प्रदेश के अंदर। मुखर प्रणब मुखर्जी भारत के तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में 2012 से 2017 तक पद पर रहे। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग कि 2012 से 2017 तक वो क्या रहे हैं, राष्ट्रपति रहे हैं, है ना। तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में 2012 से 2017 तक उन्होंने काम किया है। फिर साल 2019 में उन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण बात है ना, आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि प्रणब मुखर्जी बहुत ही ख्याति प्राप्त व्यक्ति थे भारत के अंदर, तो आपसे पूछा जा सकता है कि भारत रत्न है ना, श्री प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न किस वर्ष में प्रदान किया गया था, तो 2019 में उन्हें भारत रत्न प्रदान किया गया था। इसके अलावा उनके विषय में और जानकारी देख लेते हैं। कांग्रेस पार्टी में रहते हुए उन्होंने विदेश से रहकर रक्षा, वित्त, वाणिज्य मंत्री तक की भूमिका निभाई ना। कांग्रेस पार्टी में उन्होंने रक्षा मंत्री भी रहे, वो वित्त मंत्री भी रहे, वो वाणिज्य मंत्री भी रहे, वो है ना। 1969 में कांग्रेस के जरिए सियासत की दुनिया में उन्होंने कदम रखा था और वे उसी साल राज्यसभा के लिए भी चुन लिए गए थे। उन्हें तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के भरोसेमंद सहयोगियों में गिना जाता था। इसके अतिरिक्त 1975, 1981, 1993, 1999 में राज्यसभा के लिए चुने गए वो, है ना। इसके अलावा साल 2004, 2019 में पश्चिम बंगाल की जंगीपुर सीट से दो बार लोकसभा के लिए चुने गए। तो ये याद रखिएगा कि लोकसभा के लिए वो कौन सी सीट से चुने गए, है ना। लोकसभा के लिए वो जंगीपुर सीट से चुने गए हैं पश्चिम बंगाल से। फिर वे तेईस सालों तक कांग्रेस वर्किंग कमेटी के सदस्य भी रहे। वे मनमोहन सरकार में 2004 से 2006 तक रक्षा मंत्री रहे। साल 2006 से 2009 तक वह विदेश मंत्री रहे। 2009 से 2012 तक वह वित्त मंत्री रहे। प्रणब मुखर्जी की गिनती जो है वो गांधी परिवार के बहुत ही करीबी और विश्वास पात्र व्यक्ति के रूप में की जाती है दोस्तों, ठीक है। डेली होती है दुर्गा जी, डेली ही होती है, ठीक है, डेली होती है क्लास, आ, आपकी क्लास सिक्स पी एम पर होती है, ठीक है। पांचवा प्रश्न है दोस्तों, आ, वर्ष 2020 के लिए किस खिलाड़ी को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्रदान नहीं किया गया है? जल्दी से आंसर दीजिएगा, सॉरी फॉर that. वर्ष 2020 के लिए किस खिलाड़ी को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्रदान नहीं किया गया है? ओके, बहुत बढ़िया। पांचवे का मेरे पास जो आंसर आया हुआ है वो आया हुआ है साधु जी का डी। धर्मेंद्र तिवारी को तीरंदाजी के लिए नहीं दिया गया है। अब मित्रों मैं आप लोगों को जितने भी हमारे राष्ट्रीय अवार्ड्स मिले हुए हैं खेल के लिए, जैसे आ, सबसे पहले राजीव गांधी खेल रत्न की बात करेंगे, फिर अर्जुन अवार्ड की बात करेंगे, फिर द्रोणाचार्य की, फिर ध्यानचंद अवार्ड की बात करेंगे। तो ये किस किस को मिले हुए हैं और किस किस खेल से संबंधित हैं वो लोग, ये पूरा आपको इस पीडीएफ के अंदर उपलब्ध हो जाएगा, है ना। जैसे मैं यहाँ पर बताऊंगा आप लोगों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कब से स्टार्ट हुआ, अभी उसकी राशि भी बढ़ा दी गई है इस बार, है ना। तो राशि भी पूछी जा सकती है आप लोगों से कि कितनी बढ़ के कितनी हो गई है, वो सारी जानकारी इस पीडीएफ के अंदर आप लोगों के पास में उपलब्ध हो जाएगी। आप लोग इस पीडीएफ को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे एक Unacademy MPPSC VYAPAM का Telegram चैनल का लिंक दिया हुआ है, MPPSC टेन, MPPSC टेन, वहां पर जाइएगा, उस आ, आ, जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, Telegram चैनल है, वहां पर आपको इसका पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगा, ठीक है, वहां पर आपको इसका पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पर देख लेते हैं, जैसे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है ये भारतीय गणराज्य का सबसे बड़ा खेल सम्मान है ना। ये भी पूछा जा सकता है कि भारत के अंदर सबसे बड़ा खेल सम्मान कौन सा है। इस पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी। ये याद रखिएगा कि भाई राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी, उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी। यह पुरस्कार युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय के द्वारा प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। इसमें जो राशि है दोस्तों, राशि सात दशमलव पांच लाख रुपए दी जाती थी पहले, अब वो पच्चीस लाख रुपए कर दी गई है। इस बार जो राशि वितरित हुई है वो पच्चीस लाख रुपए की राशि हुई है, है ना। पहले सात दशमलव पांच लाख रुपए दिया जाता था, अब राशि पच्चीस लाख कर दी गई है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपका बनता है। पहला, कब से स्टार्ट हुआ है, दूसरा राशि बढ़कर के कितनी हो गई है, सात दशमलव पांच लाख से बढ़कर के हो गई है पच्चीस लाख रुपए, ठीक है। अब किस किस को दिया गया है ये, है ना, तो ये पांच लोगों को दिया गया है इस बार राजीव गांधी खेल रत्न। रोहित शर्मा को क्रिकेट के लिए, मरियप्पन थंगावेलू को पैरा एथलेटिक्स और ऊंची कूद के लिए, फिर मनिका बत्रा को टेबल टेनिस के लिए दिया गया है, विनेश फोगाट को कुश्ती के लिए दिया गया और रानी रामपाल को हॉकी के लिए प्रदान किया गया है, ठीक है। फिर अर्जुन पुरस्कार देख लीजिए आप, ना, भारत सरकार के द्वारा जो दिया गया है, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी। तो ये एक बहुत बेहतरीन प्रश्न आपका बनता है कि नाइनटीन सिक्सटी वन में अर्जुन पुरस्कारों की शुरुआत हुई थी, ठीक है। फिर उसके बाद खिलाड़ी को ना केवल उत्कृष्टता के साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पिछले तीन वर्षों में और उस वर्ष में जिसमें पुरस्कार की सिफारिश की गई लगातार अच्छा प्रदर्शन किया हुआ होना चाहिए, तब जाकर के मतलब लगातार मतलब वैसे तो अगर देखा जाए तो तीन वर्ष तो तक अच्छा प्रदर्शन होना चाहिए, लेकिन जिस वर्ष सिफारिश की गई थी कि हाँ भैया इनको इस वर्ष अर्जुन अवार्ड मिलना चाहिए, उस वर्ष तो उनका बहुत ही अच्छा जो परफॉर्मेंस होना चाहिए, है ना। नेतृत्व क्षमता वगैरह सबके लिए भी मिलता है ये, मतलब कुल मिलाकर के कि भैया स्पोर्ट्स के अंदर आपने बहुत अच्छा किया, आपने बहुत अच्छा लीडरशिप किया, जैसे टीम वर्क भी अच्छा करवाया, तो उसके लिए भी अर्जुन अवार्ड जो है मिलता है। अर्जुन पुरस्कार जो है वो राशि जो है पहले पांच लाख रुपए थी, अभी बढ़ करके पंद्रह लाख हो गई है। तो जो राजीव गांधी खेल रत्न है उसकी राशि बढ़कर के पच्चीस लाख हो गई है और अर्जुन पुरस्कार की राशि पांच लाख से बढ़कर के पंद्रह लाख रुपए हो गई है। इसको ध्यान में रखिएगा। अर्जुन पुरस्कार इस बार सत्ताईस खिलाड़ियों को दिया गया। अब ये सत्ताईस खिलाड़ी ये यहाँ पर है दोस्तों, ठीक है, ये सत्ताईस के सत्ताईस अब आप लोगों को ये कहाँ पर उपलब्ध हो जाएंगे, इसकी पीडीएफ मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराता हूँ। डेली ये जो क्लास होती है हमारी, उसकी डेली पीडीएफ आप लोगों के पास में उपलब्ध रहती है। वो रहती है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए Unacademy MPPSC Vyapam Telegram channel के ऊपर, जो कि MPPSC 10 उसका लिंक है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहां पर आपको इसका पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगा, ठीक है। पांच लाख से कितनी कर दी गई है अर्जुन अवार्ड की राशि, पंद्रह लाख रुपए कर दी गई है। और इस बार सत्ताईस खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई है, जो इस प्रकार है कि अतनु दास तीरंदाजी, दूती चंद एथलेटिक्स, इस तरीके से टोटल सत्ताईस है दोस्तों ये, ठीक है। और इन सत्ताईस के सत्ताईस को आप लोगों को याद रखना है कि भैया कौन सा खिलाड़ी किससे संबंधित है ना, ऐसा पूछा जा सकता है आप लोगों से। चलिए अब हम देख लेते हैं द्रोणाचार्य अवार्ड। द्रोणाचार्य अवार्ड 1985 में स्टार्ट हुआ था, 1985 में स्टार्ट हुआ था। और जो प्रशिक्षक हैं, जो खेल हैं, उन खेल प्रशिक्षक हैं, जो कोच हैं, उनको ये प्रदान किया जाता है। इसमें भी राशि कितनी बढ़ गई है, पांच लाख रुपए से बढ़ा करके पंद्रह लाख रुपए कर दी गई है ना। तो जैसे राजीव गांधी खेल रत्न की कितनी कर दी गई, सात दशमलव पांच से पच्चीस। उसके बाद में अर्जुन अवार्ड की कितनी कर दी गई, पांच लाख से पंद्रह लाख। द्रोणाचार्य की भी कितनी कर दी गई, पांच लाख से पंद्रह लाख राशि कर दी गई है। अब द्रोणाचार्य जो है उसमें किस किस को मिला है, धर्मेंद्र तिवारी तीरंदाजी, पुरुषोत्तम राय एथलेटिक्स, शिव सिंह को बॉक्सिंग के लिए, रोमेश पठानिया को हॉकी के लिए, कृष्ण कुमार हुड्डा को कबड्डी के लिए, विजय भालचंद्र मुनि को किसके लिए दिया गया है ये, पैरा पावर लिफ्टिंग के लिए, नरेश कुमार को टेनिस के लिए, ओम प्रकाश दहिया को कुश्ती के लिए दिया गया है, ठीक। नियमित श्रेणी में किस किस को दिया गया है भैया, ये न्यूड फेलिक्स सेबेस्टियन को हॉकी के लिए दिया गया है, योगेश मालविया जी को मलखंब के लिए दिया गया है, योगेश मालविया जी मध्य प्रदेश से संबंध रखते हैं, उज्जैन से, ठीक है। जसपाल राणा को शूटिंग के लिए दिया गया है। जसपाल राणा भी मध्य प्रदेश की शूटिंग एकेडमी जो है ना मित्रों, मध्य प्रदेश की शूटिंग एकेडमी में कोच है ये जसपाल राणा साहब। और ये मैंने प्रश्न भी पूछा आप लोगों से Current Affairs के अंदर, ठीक है।
कुलदीप कुमार जी को वुशु के लिए दिया गया है, गौरव खन्ना को पैरा बैडमिंटन के लिए दिया गया है, ठीक है। अब ध्यानचंद पुरस्कार देख लेते हैं। ध्यानचंद पुरस्कार 2002 में गठित किए गए थे। उन खिलाड़ियों को इससे सम्मानित करने के लिए प्रदान किए जाते हैं जिन्होंने अपने खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन प्रदर्शन किया है और सक्रिय खेल जीवन से संन्यास लेने के बावजूद भी खेल की उन्नति के लिए योगदान करते रहते हैं, है ना। इसके लिए ध्यानचंद अवार्ड दिया जाता है कि संन्यास ले लिया लेकिन फिर भी खेलों के विकास के लिए लगातार काम कर रहे हैं। ध्यानचंद पुरस्कार की राशि भी पांच लाख से बढ़ा करके कितनी कर दी गई है, दस लाख कर दी गई। तो ये जो चारों अवार्ड्स हैं हमारे यहाँ के, चारों अवार्ड्स की राशि बढ़ा दी गई है। राजीव गांधी की भी बढ़ा दी गई है, अर्जुन की भी बढ़ा दी गई है, द्रोणाचार्य की भी बढ़ा दी गई है, ध्यानचंद की भी बढ़ा दी गई है, ठीक है। इसका ध्यान रखिएगा आप लोग। ध्यानचंद मिला हुआ दोस्तों कुलदीप सिंह भुल्लर को एथलेटिक्स के लिए, जिंसी फिलिक्स को एथलेटिक्स के लिए, प्रदीप कृष्ण गधे को गंदे जो है उनको मिला हुआ है बैडमिंटन के लिए। तो इस तरीके से ये सारी चीजें आप लोगों को इस पीडीएफ के अंदर उपलब्ध हो जाएगी कि किस किस को ध्यानचंद अवार्ड मिला है। पीडीएफ कहाँ पर उपलब्ध हो जाएगी मैंने बता दिया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको MPPSC 10 Telegram का लिंक मिल जाएगा, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहां पर आपको इसका पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगा। तेंजिंग नोर्गे जो अवार्ड मिला है दोस्तों वो यहाँ पर इसमें अपने मध्य प्रदेश से जो व्यक्ति हैं सत्येंद्र सिंह, वाटर एडवेंचर में इनको मिला हुआ है, ठीक है। ये मध्य प्रदेश के ग्वालियर से संबंध रखते हैं, तेंजिंग नोर्गे पुरस्कार। चलो ठीक है, अगला प्रश्न आ रहा है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। अब आज के Current Affairs का छठवां प्रश्न, कोविड 19 के विकास के लिए किस देश ने भारत को 3500 करोड़ रुपए प्रदान किए हैं? कोविड 19 कोविड 19 में विकास के लिए, ठीक है। एक सेकंड रुक जाइएगा, मैं इसको ठीक कर देता हूं। कोविड 19 में स्वास्थ्य विकास के लिए, ठीक है, किस देश से प्राप्त हुआ है ये आप लोगों को बताना है। हेल्थ के डेवलपमेंट के लिए हमें प्राप्त हुआ है ये, ठीक है। और बहुत बढ़िया, काफी सारे लोगों ने आंसर दिया है। छठवें का छठवें का जो सबसे पहले मेरे पास में आंसर आया वो आया हुआ है मेघा शर्मा का सही। जापान ने दिया है दोस्तों ये, ओके, जापान ने दिया है, जापान ने, ठीक है, जापान ने ये हमें दिया हुआ है कोविड के समय में हेल्थ के डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। कोविड में स्वास्थ्य विकास के लिए किस देश ने भारत को 3500 करोड़ रुपए प्रदान किए? तो जापान ने हमें प्रदान किया है ये, ओके। चलो ये पूरा एक्सप्लेनेशन है, जापान के द्वारा हमें ये प्रदान किया गया है 3500 करोड़ रुपए। सातवां प्रश्न है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर कि वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने कहाँ विश्व का सबसे बड़ा सौर पेड़ स्थापित किया है? ठीक है, कहाँ विश्व का सबसे बड़ा सौर पेड़ स्थापित किया है? अब मैं सौर पेड़ को आपको दिखा देता हूं कि किस तरीके का होता है ये, ओके। आप लोग जब तक आंसर दीजिएगा। वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान, एक मिनट, कहाँ गया भाई सौर पेड़, ये रहा, इस तरीके से दिखता है, ठीक है। वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद जो है उसने कहाँ विश्व का सबसे बड़ा सौर पेड़ स्थापित किया है? दिल्ली में, मुंबई में, दुर्गापुर में, बिलासपुर में। बहुत बढ़िया, साक्षी साहू का सबसे पहले मेरे पास में आंसर आया है। साक्षी साहू ने सबसे पहले आंसर दिया है और इन्होंने दिया है दुर्गापुर। गुड, बहुत बढ़िया, सी आंसर है इसका दोस्तों। ये इस तरीके से दिखता है सौर पेड़, है ना, मतलब कि पेड़ टाइप का पूरा जो है उसके पैनल्स लगाए गए हैं। विश्व का सबसे बड़ा ये सोलर वृक्ष लगाया गया है। यहाँ पर देख लेते हैं अपन एक्सप्लेनेशन इसका। वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने विश्व का सबसे बड़ा सौर पेड़ विकसित किया है, जिसे वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद की आवासीय कॉलोनी दुर्गापुर में स्थापित किया गया है, है ना। और उसके जो निदेशक हैं वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद के डॉक्टर हरीश हिरानी ने इसकी तकनीकी के विषय में विस्तार से जानकारी देते हुए कहा कि इस स्थापित सौर पेड़ की क्षमता ग्यारह दशमलव पाँच के डब्ल्यू पी है, है ना, और से भी अधिक है मतलब, और इसमें स्वच्छ और हरित ऊर्जा की 12,000 से 14,000 इकाइयों को उत्पन्न करने की वार्षिक क्षमता है। मतलब इतने यूनिट्स बिजली जो है इससे प्राप्त हो जाएगी, 12,000 से 14,000 यूनिट जो है बिजली प्राप्त हो जाएगी, तो काफी फायदेमंद रहेगा। एक जरा आप खुद देख सकते हैं इसको, कि ये जो पेड़ है वो एक बहुत ही कम जगह पर स्थापित किया गया है और 12,000 से 14,000 यूनिट अगर इससे मिल रहा है तो बहुत अच्छी बात है। चलो ठीक है, अब मैप क्वेश्चन लेकर के आ रहा हूँ दोस्तों मैं आप लोगों के लिए। ओके, मैप क्वेश्चंस जो है वो मैप क्वेश्चन में दे देता हूँ आप लोगों को, बस जस्ट सेकेंड रुक जाइएगा। आज का मैप क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है, ठीक है। आपको उस स्थान का नाम बताना है, उस स्थान का नाम बताना है जो यहाँ पर आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर दिया गया है, ठीक है। होशंगाबाद के उस गांव में मानव खोपड़ी का जीवाश्म दिसंबर 1982 में मिला है। दिसंबर जो है, दिसंबर 1982 में मानव खोपड़ी का जीवाश्म मिला है और इस मानव खोपड़ी के जीवाश्म की पहचान होमो इरेक्टस के रूप में हुई है। उस जगह का नाम बताना है आप लोग, बताइए फटाफट, जल्दी जल्दी। नहीं पता चल रहा? हथनौरा, हथनौरा जगह का नाम है, ठीक है। आदमगढ़ अलग है, आदमगढ़ में शैल चित्र मिले हैं, है ना, आदमगढ़ के अंदर रॉक पेंटिंग्स मिली हैं। और ये जो मानव खोपड़ी के जीवाश्म मिला है दिसंबर 1982 में, वो मिला है हथनौरा से, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसका, वो मिला है हथनौरा से आपको। चलो कल के जो Current Affairs थे उनका रिवीजन मार लेते हैं अपन फटाफट। कल का जो आप लोगों का पहला Current Affairs था वो मलखम्ब के लिए भारत में प्रथम द्रोणाचार्य अवार्ड किसे दिया गया है, ये था, है ना। मलखम्ब के लिए भारत में प्रथम द्रोणाचार्य अवार्ड किसे दिया गया है, ये कल का प्रश्न था आप लोगों का। तो किसको दिया गया है? श्री योगेश मालविया जी को दिया गया है, जो उज्जैन से संबंध रखते हैं। दूसरा प्रश्न था, मध्य प्रदेश के कौन से खिलाड़ी को तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक सम्मान प्राप्त करने वाले हुए पहले दिव्यांग खिलाड़ी बन गए हैं? तो ये सत्येंद्र सिंह लोहिया जो है तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले दिव्यांग खिलाड़ी बन गए सत्येंद्र सिंह लोहिया। ये हैं दोस्तों आपके योगेश मालविया जी और ये हैं आपके सत्येंद्र लोहिया ठीक है, चलो फिर उसके बाद में नेक्स्ट है, अगला प्रश्न था आपका कल का, केंद्र सरकार ने सितंबर माह को किस माह के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में मनाने की घोषणा की गई है। फिर उसके बाद में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत मध्य प्रदेश में किस दिनांक को खाद्यान्न सुरक्षा पर्ची वितरित की जाएगी? तो तीन सितंबर को खाद्यान्न सुरक्षा पूरे मध्य प्रदेश में खाद्यान्न सुरक्षा पर्ची वितरित की जाएगी। प्रसिद्ध भारतीय पर्व ओणम किस राज्य का राजकीय पर्व है? तो केरल का राजकीय पर्व है ओणम। इसके विषय में आप लोगों को मैंने काफी विस्तृत जानकारी दी थी। ओके, कल के Current Affairs का रिवीजन हम लोग कर रहे हैं। छठवां क्वेश्चन था, भारत आसियान सत्रहवीं आर्थिक मंत्री परामर्श बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो श्री पीयूष गोयल ने की है भारत आसियान सत्रहवीं आर्थिक मंत्री परामर्श बैठक की अध्यक्षता। फिर उसके बाद में शतरंज ओलंपियाड में भारत और किस देश को संयुक्त रूप से विजेता घोषित किया गया है? तो भारत और रूस को संयुक्त विजेता घोषित किया गया है। ठीक है, फिर उसके बाद आठ, आठवां क्वेश्चन है, कल का आठवां क्वेश्चन, हाल ही में टेनिस के अंदर वेस्टर्न एंड सदर्न ओपन का खिताब किसने जीता? तो ये वेस्टर्न एंड सदर्न ओपन का खिताब नोवाक जोकोविक ने जीता है। ठीक है, कल का ये प्रश्न था जो कि मैप से संबंधित था, है ना। आपको उस महल का नाम बताना था। यह सिंधिया परिवार का वर्तमान में निवास स्थल है और, और भव्य संग्रहालय भी है और इस महल में प्रसिद्ध दरबार हॉल भी स्थित है। ठीक है, ये कौन सा महल है जल्दी बताएं। जय विलास पैलेस। ठीक है, जय विलास महल। ठीक है, जय विलास महल है जो कि ग्वालियर में है। यहाँ पर दरबार हॉल भी है और यहाँ पर एक भव्य संग्रहालय भी आप लोगों का है। दोस्तों आज की क्लास जो है वो यहीं तक थी। कल हम फिर पुनः कुछ नए Current Affairs के साथ में उपस्थित हो जाएंगे, जहां पर मध्य प्रदेश, भारत और विश्व तीनों के Current Affairs का कॉम्बिनेशन रहेगा और प्लस आप लोगों के लिए एक मैप क्वेश्चन रहेगा। तब तक के लिए धन्यवाद। साढ़े नौ बजे मध्य प्रदेश के प्रशासन से संबंधित एमसीक्यू देने जरूर आइएगा अनअकैडमी ऐप के ऊपर। आप सभी लोगों का स्वागत है। धन्यवाद।